Hi guys, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Rachna Pathak और aaj ki es video mein main aapke sath share karne wali hu how to remove pimple with in 10 days. और ये मैं पूरे दावे के साथ कह सकती हूँ क्योंकि past में ना मैंने भी बहुत ही ज़्यादा pimples की प्रॉब्लम फेस करी है और मैंने pimples को ही नहीं ठीक किया बल्कि उनको आने से भी रोका है। तो I think मुझसे बेटर आपको और कोई नहीं समझा सकता है कि आप अपने pimples को कैसे रिमूव कर सकते हो और साथ में उनको दोबारा वापस आने से कैसे रोक सकते हो। तो आज हम pimples से रिलेटेड सारी चीज़ों पे बात करेंगे, पूरे डिटेल्स में सब कुछ मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टिप शेयर करने वाली हूँ, तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So let's start it. तो यार tip number one is food routine. अब देखो बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे यार खाना खाने से थोड़ी ना हमें pimple हो जाते हैं, बट देखो आप जो भी चीज़ें खाते हो ना, जब आपकी बॉडी में जाती है और जब वो स्टमक में जाती है, अगर वो अच्छे से प्रॉपरली डाइजेस्ट नहीं हो पाती है तो वही चीज़ आपके फेस पे शो होने लगता है। सो, इसलिए अगर आपका स्टमक हेल्दी रहेगा तो आपका फेस भी हेल्दी रहेगा। तो आपको क्या करना है, आपका जो भी फूड रूटीन है उसमें से जो भी आप ऑयल खाते हो उस ऑयल को कट ऑफ कर दीजिए, बिल्कुल कट ऑफ कर दीजिए। आपको ऑयली चीज़ें बिल्कुल भी नहीं खानी या फिर आप कम खाइए। आपको ग्रीन वेजिटेबल्स खाना है, आपको फ्रूट्स खाने हैं, वैसे फ्रूट्स आप खाइए जिसमें ढेर सारा पानी रहता है। आप सीजनल फ्रूट भी खा सकते हो। At least five litre of water तो लेना ही है आपको। वैसे तो पाँच से सात लीटर पानी लेना चाहिए, बट अगर आप पाँच लीटर पानी भी ले लेते हो ना तो आपको pimples की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। सो मेक श्योर कि आपको हेल्दी खाना ही खाना है, क्योंकि आप जो भी चीज़ें खाओगे ना वही चीज़ आपके फेस पे भी दिखेगी। तो आप खूब सारा पानी पीजिए, ढेर सारा फ्रूट्स खाइए और हेल्दी रहिए। Tip number two is also related tip number one, that is food. Food में आ जाते हैं, आपको सब कुछ तो लेना ही है बट आपको डेयरी प्रोडक्ट नहीं लेने हैं क्योंकि वो आपके बॉडी को इंडाइजेशन प्रोवाइड करते हैं, वो आपके बॉडी में अच्छे से डाइजेस्ट नहीं हो पाते हैं, जिसकी वजह से आपके फेस पे pimple होने लगते हैं। तो अगर आपको हमेशा pimples की प्रॉब्लम होते रहते हैं तो आप पनीर खाना, घी, मिल्क पीना प्लीज़ बंद कर दो, मतलब बंद कर दो, हटा दो। आप एक बार कोशिश करके देखो, डेफिनेटली आपके pimple चले जाएंगे, बट आप कोशिश ही नहीं करते हो तो फिर कुछ नहीं हो सकता। हाँ, आप दही खा सकते हो क्योंकि उसमें anti fungal and anti bacterial properties होते हैं जो आपके क्लॉग पोर्स को ओपन करती है। Tip number three is exercise. अब पता नहीं क्यों काफ़ी लोगों को लगता है कि एक्सरसाइज सिर्फ जिम जाकर ही की जा सकती है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको बहुत टफ वाला एक्सरसाइज करने नहीं बोल रही हूँ। आप यूट्यूब खोलिए, उसमें कोई भी बिगनर ट्यूटोरियल डाल दीजिए और 10 से 15 मिनट सिर्फ आपको योगा करना है। आपको सिर्फ अपने बॉडी को स्ट्रेच करना है। आपको जैसे भी करना है आप करो, बट आपको अपनी बॉडी से स्वेट को निकालना है। आपके बॉडी में जो भी टॉक्सिन्स है आपको उसे रिमूव करना है।
सो that आपकी बॉडी जितनी ज़्यादा रिलीज करेगी टॉक्सिन्स को, आप उतने ही ज़्यादा pimple फ्री रहोगे। और हाँ, आपको स्ट्रेस भी नहीं लेना है। वैसे आप योगा करोगे तो ऑलरेडी आपको स्ट्रेस नहीं होगा और आपको pimple भी नहीं होगा। Next point is very very important, that is makeup. आजकल ना ऐसा ट्रेंड हो गया है कि मतलब थोड़ी देर के लिए भी कहीं घर से बाहर जाओ ना तो मेकअप तो इंडीड है, बट आपको कम से कम 10 दिन तक मेकअप बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि कहीं ना कहीं मेकअप ही आपके pimple को इन्वाइट करता है। सो इसलिए आपको बिल्कुल भी मेकअप नहीं करना है। मेकअप आपके पोर्स को लार्ज कर देता है तो pimple तो होंगे ही, इसलिए आपके फेस पे जब तक pimple है आपको मेकअप का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है। तो ये थे कुछ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट से टिप जिनको आपको डे टू डे लाइफ में फॉलो करना है। नाउ अब बात कर लेते हैं ऐसे रेमडीज की जो कि बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है पिंपल्स के लिए। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं। रेमेडीज़ मैं आपको अभी बताने वाली हूँ ना, वो रेमेडीज़ मैं खुद बहुत बार यूज़ कर चुकी हूँ अपने pimple को सही करने के लिए, और ये रेमेडीज़ जो है ना बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है और इसको बनाना उतना ही ज़्यादा ईजी भी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा सैंडलवुड पाउडर लेना है। आप चाहो तो अपने हैंड में भी ले सकते हो या फिर आप चाहो तो एक बाउल में भी निकाल सकते हो। और उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है टर्मरिक पाउडर, थोड़ा सा आपको बस लेना है एक पिंच। और फिर आपको इस दोनों का पेस्ट बनाने के लिए थोड़ा सा रोज़ वाटर इसमें ऐड कर देना है और फिर सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और आपको इसे पूरे फेस पे बिल्कुल भी नहीं लगाना है, आपके फेस पे जहाँ जहाँ pimple है सिर्फ आपको वहीं वहीं डॉट डॉट करके लगाना है, अच्छे से अप्लाई कर लेना है। और अप्लाई करने के बाद 20 से 25 मिनट आपको ऐसे ही बस छोड़ देना है। एंड 20 से 25 मिनट बाद आपको अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। अब देखो, अगर आप इस रेमडीज को डेली फॉलो करते हो ना तो आपके pimple पूरी तरीके से बहुत ही जल्दी खत्म हो जाएंगे, नो डाउट। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ है कि आपके पिंपल्स ना बार बार आते रहेंगे। होता क्या है, आप रेमेडीज यूज करते हो और pimple भी सही हो जाता है, लेकिन दूसरे दिन दूसरे जगह फिर से नया pimple आ जाता है और आप सोचते हो यार रेमेडीज तो वर्क ही नहीं कर रही है, हमको तो अच्छा रिजल्ट मिल ही नहीं रहा है। ऐसा नहीं है, देखो रेमेडीज रिजल्ट दे रही है बट आपके pimple जो है ना वो बार बार बढ़ रहे हैं। तो उनको रोकने के लिए आपके लिए एक चीज़ समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके फेस के जो पोर्स होते हैं ना वो क्लॉग हो जाते हैं, और वो क्लॉग तब होते हैं जब आपकी स्किन की जो डेड सेल्स या फिर कोई गंदगी आपके पोर्स के अंदर चली जाती है। तो आपको क्या करना होगा, आपके फेस पर जो गंदगी आ रही है ना उसे आपको रिमूव कर देना है पोर्स के अंदर जाने से पहले ही। बट इन केस थोड़ी बहुत गंदगी अगर चली भी गई होगी ना आपके पोर्स के अंदर, तो उसे हम बहुत ही आसानी से बड़े ही अच्छे तरीके से रिमूव कर लेंगे। तो उसके लिए एक तरीका है जो कि ऑलमोस्ट सबको पता होगा, तो वो है एक्सफोलिएशन, मतलब आपको स्क्रब का यूज करना होगा।
So first step is face wash. यहाँ पे मैं Aroma Magic neem tea tree face wash use कर रही हूँ। तो पर्सनली मैं बताऊँ तो ये फेस वॉश मैं खुद यूज़ करती हूँ जब भी मेरे फेस पे pimple होने लगते हैं।
और ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है ये मेरी pimple को रिमूव करने में, क्योंकि इस फेस वॉश में नीम टी ट्री है जो आपके एक्ने pimple को बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं उसे ट्रीट करता है और आपके फेस पे जितना भी एक्स्ट्रा ऑयल रहता है उसे भी रिमूव करता है और आपकी स्किन को बिल्कुल भी ड्राई आउट नहीं करता है। इसे एक मिनट तक आपको ऐसे ही फेस पे मसाज करना है, then आपको अपने फेस को नॉर्मल वाटर से वॉश कर लेना है। तो सेकेंड स्टेप है हमारा एक्सफोलिएशन मतलब स्क्रब। तो इस स्क्रब को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है वन टेबलस्पून फ्लोर ब्रैन मतलब चोकर। अब अगर आपको चोकर नहीं पता है तो यार आटे को छानने के बाद जो चीज़ बच जाती है ना, बस उसी को बेसिकली चोकर बोला जाता है। तो आपको वन टेबलस्पून चोकर लेना है एंड वन पिंच हल्दी आपको इसमें ऐड कर देनी है। फिर लास्ट में आपको इसमें ऐड करना है one to two tablespoon normal water. And अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो आप इसमें रॉ मिल्क भी ऐड कर सकते हो एंड इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। Then इस स्क्रब को आपको जेंटली पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है एंड आपको जेंटली स्क्रब करना है एक मिनट तक। मैंने इसमें फ्लोर ब्रेन मतलब चोकर ऐड किया था, या आपकी फेस पे जो भी गंदगी होगी ना वो रिमूव होती जाएगी और पोर्स के अंदर जो भी गंदगी चली गई होगी ना वो भी रिमूव हो जाएगी। Then इसमें मैंने टर्मरिक पाउडर ऐड किया था जिसमें antibacterial and antiseptic properties होती है जो प्रिवेंट करती है आपके ब्रेकआउट्स को। सो फेस पैक प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले आपको एक बाउल में टू टेबल स्पून मुल्तानी मिट्टी लेना है एंड वन टेबल स्पून आपको इसमें नीम पाउडर ऐड कर लेना है एंड then इसके अंदर आपको two tablespoon raw milk add करना है एंड इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसे आप एक वीक तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। Then इस पैक को जेंटली पूरे फेस पे आपको अप्लाई करना है एंड मेक श्योर कि वीक में थ्री टाइम्स पक्का से आपको इसका यूज़ करना ही है। इस फेस मास्क को बनाने के लिए मैंने इसमें मुल्तानी मिट्टी ऐड किया है जो आपके excess oil, dirt, sebum, sweat and impurities को आपकी स्किन से रिमूव करता है एंड ये आपके पोर्स को भी डीपली क्लेंज करता है। नीम पाउडर में बहुत ज़्यादा अमाउंट में एंटीऑक्सीडेंट होता है जो आपके एक्नी को, pimple को कूल डाउन कर देता है एंड रिड्यूस कर देता है। इसे आपको टेन टू फिफ्टीन मिनट तक ड्राई होने के लिए ऐसे ही आपको छोड़ देना है। Then आपको अपने फेस को वॉश कर लेना है with cold water and you can see the actual glow on your face. आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा हेल्दी लगेगी। Next step is toning. तो टोनिंग के लिए आपको कोई भी प्योर रोज वाटर लेना है और उसे एक कॉटन की हेल्प से डैपिंग मोशन में अप्लाई कर लेना है, क्योंकि जब तक आपके फेस के पोर्स प्रॉपरली क्लोज नहीं होंगे तब तक आपके फेस पे pimple एंड एक्नी तो होते ही रहेंगे। सो मेक श्योर कि आप जितनी बार भी अपने फेस को वॉश करो उसके बाद आपको टोनर पक्का से अप्लाई करना ही है। नेक्स्ट स्टेप is moisturiser. तो मॉइस्चराइजर के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ एलोवेरा जेल का अगर आप मॉइस्चराइज़र अप्लाई नहीं करना चाहते हो तो आप सिंपली यूज़ कर सकते हो एलोवेरा जेल का। ये आपकी स्किन को हेल्दी एंड हाइड्रेट करता है, मॉइस्चराइज करता है, क्योंकि इसकी नॉन ग्रीजी फार्मूला आपकी स्किन में डीपली जाके आपकी स्किन को मॉइस्चराइज प्रोवाइड करता है और साथ ही साथ आपके pimple को भी कम करता है एंड आपकी स्किन को ग्लोइंग इफेक्ट प्रोवाइड करता है।
तो अगर आप इन सिंपल से स्टेप्स को फॉलो करते हो ना daily day to day life में, तो आपकी skin healthy and pimple free हो जाएगी। तो होप है कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल एंड अमेजिंग लगी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thank you.